Desh TV की सुर्खियों में देखते हैं आज की देश विदेश की चर्चित खबरें। 22 जुलाई की सुर्खियों में पहले स्थान में है, भारत ने लगाई चांद पर एक और छलांग। चांद पर भारत के दूसरे महत्वाकांक्षी मिशन चंद्रयान टू को सोमवार को श्रीहरिकोटा के सबसे शक्तिशाली rocket GSLV mark three M one के जरिए प्रक्षेपित किया गया है। इस मिशन की लागत 978 करोड़ रुपए है। एक सप्ताह पहले तकनीकी गड़बड़ी आने के बाद चंद्रयान टू का प्रक्षेपण रोक दिया गया था। आज सफल प्रक्षेपण के बाद 48 दिन की यात्रा शुरू हो गई है। यह दुनिया का पहला मिशन है जिसमें लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा। आज के सुर्खियों में दूसरे स्थान में शत्रुघ्न सिन्हा ने इंदिरा से की प्रियंका की तुलना। यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी की बेटी और कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी को पार्टी अध्यक्ष बनाने की मांग तूल पकड़ने लगी है। दरअसल उत्तर प्रदेश के सोनभद्र में हुए नरसंहार को लेकर प्रियंका गांधी ने जिस तरह से योगी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोला, उससे पार्टी नेताओं में इंदिरा की झलक दिखने लगी। प्रियंका के इस तेवर को लेकर कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद शत्रुघ्न सिन्हा ने कांग्रेस महासचिव की जमकर तारीफ की है और उन्हें ही पार्टी का कमान सौंपने की मंशा जाहिर की है। आज के सुर्खियों में तीसरे स्थान में है पोस्ट ऑफिस की दी जाएगी फ्रेंचाइजी। पोस्ट ऑफिस की डिमांड मोदी सरकार के आने के बाद बढ़ने लगी है। भारत में एक करोड़ पचपन लाख पोस्ट ऑफिस हैं। इसके बावजूद अभी कई इलाके ऐसे हैं जहां पोस्ट ऑफिस है ही नहीं। पोस्टल डिपार्टमेंट पोस्ट ऑफिस खोलने के लिए लोगों को फ्रेंचाइजी दे रहा है, जिसके जरिए आठवीं पास व्यक्ति भी अच्छी कमाई कर सकता है। इसके लिए निर्देशित नियमों का केवल पालन करना होगा। आज के सुर्खियों में चौथे स्थान में है डी राजा बने सीपीआई के नए महासचिव। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ने राज्यसभा सांसद डी राजा को पार्टी का नया महासचिव नियुक्त किया है। वे निवर्तमान महासचिव एस सुधाकर रेड्डी का स्थान लेंगे। कम्युनिस्ट पार्टियों के पंचानवे साल के इतिहास में यह पहली बार होगा जब किसी दलित समुदाय से आने वाले नेता को पार्टी का महासचिव बनाया गया हो। पार्टी सूत्रों के मुताबिक राजा को महासचिव बनाए जाने का प्रस्ताव राष्ट्रीय परिषद की बैठक में पेश किया गया, जहां राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने सर्वसम्मति से इसे मंजूरी दे दी। आज की सुर्खियों में पांचवें स्थान पर है बाबा रामदेव की बड़ी मुश्किलें। योग गुरु बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि एक बार फिर विवादों में फंसती हुई नजर आ रही है। अमेरिकी स्वास्थ्य नियामक United States Food and Drug Administration की एक रिपोर्ट में पतंजलि द्वारा शरबत के दो ब्रांड पर भारत और अमेरिका में अलग-अलग गुणवत्ता को उजागर किया गया है। इस वजह से अमेरिकी खाद्य विभाग पतंजलि आयुर्वेद कंपनी के खिलाफ केस दर्ज करने पर विचार कर रहा है। दोषी पाए जाने पर कंपनी पर करीब तीन करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। आज की सुर्खियों में छठवें स्थान में है पंजाब के उद्योगों पर प्रदूषण बोर्ड की नज़र। पंजाब पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने राज्य के उद्योगों पर बड़ी कार्रवाई की है। बोर्ड ने पंजाब के 44 ऐसे बड़े उद्योगों को बंद करने का निर्देश दिया है जो पंजाब की नहरों में खतरनाक केमिकल छोड़ रहे हैं।
बोर्ड के अनुसार लुधियाना के बुढ़े नाले का पानी आगे चलकर सतलुज नदी में गिरता है और पंजाब से होते हुए पानी आगे राजस्थान चला जाता है। ऐसे में यह खतरनाक केमिकल वाला पानी न सिर्फ पंजाब बल्कि राजस्थान के लोगों के लिए भी बड़ी मुसीबत बना हुआ है। आज की सुर्खियों में सातवें स्थान में है, फिर सस्ता हो सकता है कर्ज। भारतीय रिजर्व बैंक अगले महीने यानी अगस्त में मौद्रिक नीति की समीक्षा में नीतिगत दरों में शून्य दशमलव दो पाँच फीसदी की कटौती कर सकता है। यदि केंद्रीय बैंक ऐसा करता है तो लगातार चौथा मौका होगा जब वह ब्याज दर घटाएगा। आरबीआई गवर्नर शशिकांत दास ने बताया कि आरबीआई ने 2019 में रेपो रेट में अब तक शून्य दशमलव सात पाँच फीसदी की कटौती की है। आरबीआई की अगली पॉलिसी बैठक 7 अगस्त को होगी, जिसमें ब्याज दर पर मुहर लग सकती है। आज की सुर्खियों में आठवें स्थान में है बिहार में बाढ़ ने मचाई तबाही। बिहार में बाढ़ की वजह से हालात खराब होते नजर आ रहे हैं। दरभंगा जिले के ककराघाटी गांव के पास गुजरने वाले हाईवे 57 पर लोगों ने शेल्टर बना लिया है और वहां पर शरण ले रखी है। लेकिन हाईवे के किनारे इस तरह से शेल्टर बनाने से दुर्घटना का भी खतरा है, साथ ही जाम भी लग सकता है। लेकिन कोई रास्ता न देख पुलिस ने इस आशंका को टालने के लिए कई इंतजाम किए हैं। बिहार में बाढ़ की स्थिति अब भी भयावह है। आज की सुर्खियों में नौवें स्थान में है भारत के बाद अब ऑस्ट्रेलिया में चला कबीर सिंह का जादू। शाहिद कपूर और अभिनेत्री कियारा आडवाणी की फिल्म कबीर सिंह ने अपने शानदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन में कई रिकॉर्ड्स कायम किए हैं। कबीर सिंह की फैन फॉलोइंग का यह हाल है कि रिलीज के 30 दिनों बाद भी ये फिल्में देखी जा रही हैं। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर कई फिल्मों से मुकाबला किया, जिसमें ऋतिक रोशन की सुपर थर्टी और आयुष्मान खुराना की आर्टिकल 15 शामिल है। कबीर सिंह 2019 की अब तक की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म है। साथ ही अब विदेशों में भी सफलता पा रही है। कबीर सिंह ऑस्ट्रेलिया में भी सबसे बड़ी ग्रॉसर फिल्म बन गई है। आज की सुर्खियों में दसवें स्थान में है भारत का गर्व हिमा दास। स्टार एथलीट हिमा दास ने 19 दिन के भीतर पांचवा गोल्ड जीतकर देश के गौरव को और भी बढ़ाया है। भारत की गोल्डन गर्ल हिमा दास 19 साल की कम उम्र में बेहद शानदार प्रदर्शन कर रही है। पांचवा गोल्ड जीतने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें बधाई दी है। पीएम मोदी ने ट्वीट कर लिखा कि भारत को हिमा दास पर बहुत गर्व है। हिमा दास ने पिछले कुछ दिनों में शानदार उपलब्धियां हासिल की है। सभी बहुत खुश हैं कि उन्होंने विभिन्न टूर्नामेंटों में पांच पदक जीते हैं। उन्हें बधाई और उनके भविष्य के प्रयासों के लिए शुभकामनाएं।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएँ। Desh TV, we report, you decide.